हेलो बच्चों, एनर्जी टॉपिक से रिलेटेड एक और टॉपिक जिसका नाम है path independent of potential energy. इसका मतलब क्या है कि किसी बॉडी की जो ग्रेविटेशनल potential energy है वो हाइट बढ़ने से बढ़ती है, ठीक है, लेकिन वो पाथ पर डिपेंड नहीं होती। अगर हम अर्थ की सरफेस से किसी हाइट पर जाएँ तो हमें एक वर्क करना होगा अर्थ की सरफेस से उस हाइट के अकॉर्डिंग। अगर हम उस हाइट पर या तो हम सीधे ऊपर चले जाएँ वर्टिकली या घूम फिर के चले जाएँ उस हाइट पर, इस बात पे ये एनर्जी डिपेंड नहीं करती। आप कितने भी घूम के चले जाओ, लेकिन लास्ट में जो potential energy आएगी निकल के, वो अर्थ की सरफेस से उस पॉइंट जो हाइट पर है उसकी वर्टिकल डिस्टेंस जो होगी उस पर ही डिपेंड करेगी, ना कि तुम्हारे घूमने फिरने वाले रास्तों पर। ये इस आ, में कहा गया इस टॉपिक में, यानी potential energy पाथ पर डिपेंड नहीं करती, वो तो केवल हाइट पर डिपेंड करती है। Potential energy का तो हमने फॉर्मूला पढ़ा है, वो पढ़ा है U is equal to M G H, U is equal to M G H, ठीक है। M mass of body, G gravitational acceleration, H है हाइट फ्रॉम अर्थ सरफेस, ठीक है। तो potential energy केवल हाइट पर डिपेंड करेगी, उस हाइट पर हम कैसे जा रहे हैं, किस रास्ते को फॉलो कर रहे हैं, उस पाथ पर डिपेंड नहीं करेगी। ये इस, ये इस टॉपिक में समझाया जाएगा, ठीक है। जैसे हम, हमें किसी हिल स्टेशन पर जाना है, फर्ज करो हमें देहरादून से मसूरी जाना है, तो ये देहरादून हो गया और ये मसूरी है, ठीक है। या तो हम सीधे पैदल रास्ते से सीधे चले जाएँ इस पॉइंट पर, या यहाँ से पहले यहाँ पे जाएँगे, यहाँ से यहाँ पे जाएँगे, या और तरह के घूमते फिरते बहुत सारे रास्ते हो सकते हैं इस पॉइंट पर जाने के। हम किसी रास्ते को भी चले जाएँ, चाहे तो हम इस, इस तरह से घूम फिर के चले जाएँ व्हीकल से, या किसी और रास्ते से चले जाएं, ऐसे जाके जो ऐसे जाएगा, या हम सीधे ए से बी सीधे वर्टिकली हाइट पर चढ़ते चले जाएं। हम किसी भी रास्ते से चले जाएं, हम, हमें तीनों ही रास्तों में बराबर वर्क करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कंपटीशन में बहुत पूछा जाता है कि जो अंडर ग्रेविटी अगर हम किसी हाइट पर जाते हैं तो हमें वर्क सेम करना होता है। उसका कारण ये है कि जो फोर्स ऑफ ग्रेविटी एक कंजर्वेटिव फोर्स है, ठीक है, वर्क बराबर होता है। ये पूछा जाता है कि वर्क कैसा होगा, तो आंसर होगा कि वर्क बराबर होगा सभी रास्तों पे। उसका रीज़न भी देते हैं, तो उसका रीज़न ये है कि जो हमारा फोर्स ऑफ ग्रेविटी है वो एक कंजर्वेटिव फोर्स है, ठीक है। Under the conservative force work done remain same, ठीक है। कंजर्वेटिव फोर्स के अंदर में वर्क डन क्या होता है, सेम होता है बिटवीन टू पॉइंट्स, ठीक है, सेम अगर डिस्प्लेसमेंट है तो।
हम इसमें प्रूफ करेंगे। तो पहले हम पाथ चूज करेंगे ए ओ बी। तो ए ओ बी पाथ में जो वर्क डन होगा वो जो एच हाइट है, ठीक है, इस हाइट पर ए से बी तक जाने में वर्क डन होगा बी पॉइंट पर potential energy, ये बी पॉइंट पर potential energy हो जाएगी एम जी एच। क्लियर, ये हो जाएगी। क्लियर। अब यही वर्क होगा ए से लेके सी तक जाएँ और सी से लेके बी तक जाएँ। क्लियर। तो भाई तो ये तो हो गया A to B, A to O to B, ये पाथ हो गया पहला पाथ, ठीक है, पी वन पाथ हो गया ये तो। अब पी टू पाथ कौन सा है हमारा, पी टू पाथ कौन सा है, ए से सी गए और सी से बी गए। क्लियर। तो भाई ए से सी जाएँगे तो हम यहाँ से यहाँ पे गए तो हमने दो डिस्प्लेसमेंट कवर किए, एक तो वर्टिकल डिस्टेंस में एच वन हाइट और हॉरिजॉन्टल में एक्स डिस्प्लेसमेंट। तो वर्क डन जो हो गया एफ इंटू एच वन हो गया, एक तो दो वर्क डन होंगे और एफ इंटू एक्स हो गया। W is equal to F तो हो गया अंडर ग्रेविटी, ठीक है, एच वन वर्टिकल डायरेक्शन में चलेगा तो ग्रेविटी का अगेंस्ट करेगा काम, ये हो गया M G H one plus F X, एक वर्क तो ये हो गया। दूसरा सी से बी चलेंगे तो डब्लू डैश दूसरा वर्क होगा, तो यहाँ से यहाँ तक जाने में ये H two vertical height cover करेगा, तो ये हो जाएगा एम जी एच टू और एफ इंटू एक्स। देखो यहाँ पे तो एक्स लगातार बढ़ रहा था जब हम यहाँ से यहाँ पे गए, लेकिन सी से बी जब जाएँगे तो ये एक्स की वैल्यू लगातार घटती चली जाएगी, तो एक्स नेगेटिव हो जाएगा, तो ये हो जाएगा एफ एक्स माइनस का एफ एक्स। जब हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो टोटल वर्क निकल के आएगा, ये हो गया डब्लू वन और ये हो जाएगा डब्लू टू। तो जब इनको ऐड करेंगे तो ये टर्म आपस में कैंसिल हो जाएँगी और M G H one plus M G H two हो जाएगा M G H one plus H two. तो H one plus H two हो जाएगा एच, और दोनों ही रास्तों पर वर्क डन हो गया सेम। और यही हमें प्रूफ करना है कि दोनों ही रास्तों पर क्या वर्क डन सेम होगा, तो हमने ये प्रूफ कर दिया कि वर्क डन सेम होगा। इसी तरह से अगर हम किसी इस तरह से घूमते पहाड़ों पर चलते हैं ना, शहर में जाने के लिए, हिल स्टेशन पर जाने के लिए, व्हीकल इस तरह से घूमते हैं, तो हम जितना ज़्यादा व्हीकल को घुमाएँगे हम इतना ईजीली पहुंच जाते हैं। क्यों? हम चाहते हैं पाथ लंबा हो जाए और फोर्स कम लगाना पड़े, क्योंकि हमें तो एफ इंटू एक्स का कांस्टेंट करना, एक्चुअली ये भी एक कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी ही है, यानी एफ इंटू एक्स कांस्टेंट होना चाहिए भाई, ठीक है। एफ इंटू एक्स कांस्टेंट का मतलब है अगर हम एक्स को कम करेंगे तो एफ़ ज़्यादा लगाना पड़ेगा, और अगर हम एक्स को ज़्यादा करेंगे तो फोर्स कम लगाना पड़ेगा। तो जब हम ए से बी वर्टिकली जा रहे थे तो ये बॉल, ये एक्स डिस्प्लेसमेंट कम था, यानी एक्स कम था एक किस्म का, यहाँ तो एच ले रखा है, तो यहाँ पर हमें फोर्स ज़्यादा यूज करना पड़ेगा। यानी अगर हम डायरेक्ट वर्टिकली चढ़ें तो हमें फोर्स ज़्यादा अप्लाई करना पड़ेगा। हम चाहते हैं फोर्स कम लगाएँ और काम हो जाए हमारा। तो फोर्स कम करने के लिए हमें क्या करना होगा, एक्स ज़्यादा करना होगा। तो हम एक्स ज़्यादा करने के लिए उसको उतना ज़्यादा पाथ को घुमा देते हैं, जिससे हमें फोर्स कम, जितना ज़्यादा घूमेगा पाथ एक्स उतना ज़्यादा हो जाएगा और रिजल्टेंट एफ की वैल्यू कम हो जाएगी। यानी एफ और एक्स का जो मल्टीप्लाई है वो हमें कांस्टेंट रखनी है। एफ इंटू एक्स का मल्टीप्लाई का मतलब है वर्क डन, तो वर्क डन कांस्टेंट होगा ही, किसी भी रास्ते से चले जाएं। तो हम चाहेंगे एफ और एक्स का प्रोडक्ट कांस्टेंट रहे, उसके लिए हमें हमारी अपनी पर्सनल प्रॉब्लम को इजी करने के लिए एफ कम रहना चाहिए, तो एक्स को बढ़ा देते हैं हम, ठीक है, ठीक है। यानी जैसे हम मल्टीप्लाई करेंगे टू फोर जा एट, तो टू कम कर दिया ना। अगर हम एक्स को कम करेंगे, इसको टू करेंगे, तो हमें फोर्स को फोर करना होगा, तो वो हमारे लिए थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा ना। तो हम क्या काम करेंगे, समय ज़्यादा लग जाए कोई बात नहीं, फोर्स कम लगा रहे और एक्स ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए। इस कंडीशन में हमारा काम इजी होता है। इसलिए पहाड़ों पर जब जाते हैं हिल स्टेशन पर, तो रास्ते को थोड़ा ज़्यादा घुमा के बनाया जाता है, जिससे हम इजीली अपने डेस्टिनेशन पे पहुंच जाएं। तो आशा करते हैं कि वीडियो से कॉन्सेप्ट थोड़ा सा इजी हुआ होगा और समझ में भी आया होगा। Thank you.